सो हेलो एवरीवन, मैं Swati Sharma स्वागत करती हूँ आप सबका अपने यूट्यूब चैनल पर। तो जैसा कि आप लोगों को पता है, हम लोग इंग्लिश की Volume 1 कंप्लीट कर रहे हैं, जिसमें हम लोग ग्रामर कंप्लीट कर चुके हैं। अब हम लोग चैप्टर वाइज प्रैक्टिस सेट्स लगा रहे हैं, जिसमें हम लोग 15 चैप्टर्स के प्रैक्टिस सेट लगा चुके हैं। आज हम लोग सिक्सटीन्थ चैप्टर का जो है प्रैक्टिस सेट लगाएंगे, जिसका नाम है Adjective. ठीक है, Adjective चैप्टर बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, आप सभी को पता है। इस वीडियो को देखने की शर्त सिर्फ एक ही होगी कि आपको इस चैप्टर की बेसिक नॉलेज होनी चाहिए। बिना टाइम वेस्ट किए वीडियो को स्टार्ट करते हैं पहले क्वेश्चन के साथ। ठीक है, फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा, Anurag is eclipsed by his wife who is cleverer and amusing than he is. तो यहाँ पर आपको क्या गड़बड़ लग रही है? हालांकि आपने पकड़ लिया होगा गलती कहाँ पर है इसमें। फर्स्ट में सी में गलती है ऑफ कोर्स, इतना तो आपको नॉलेज होगी ही, क्योंकि हम यहाँ पर कंपैरिजन की बात कर रहे हैं। तो यहाँ पे एम्यूजिंग नहीं लगाएंगे हम, एम्यूजिंग के पहले हमें क्या लगाना पड़ेगा, मोर लगाना पड़ेगा, क्योंकि हम Adjective की बात कर रहे हैं, कंपैरिजन भी हो रहा है यहाँ पे। ठीक है, तो यहाँ पर मोर एम्यूजिंग हो जाएगा। नेक्स्ट है, the two first to arrive, the two first to arrive were the lucky recipients of a surprise gift. यहाँ पर क्या गड़बड़ लग रही है आपको सेकंड में? सेकंड में आपके फर्स्ट में ही गड़बड़ है। हम टू फर्स्ट नहीं बोलते, फर्स्ट टू बोलते हैं। ठीक है, क्या बोलते हैं, द फर्स्ट टू। और वैसे भी द जो है हम इसके साथ लगाते हैं, first second, the second, the third, इनके साथ लगाते हैं। ठीक है, तो द फर्स्ट टू आ जाएगा। नेक्स्ट है, नेक्स्ट है, of the billions of stars in the galaxy how much are suitable for life. यहाँ पर क्या गड़बड़ लग रही है आपको? थ्री में जो है आपकी बी में गड़बड़ है, मैं आपको बता देती हूँ, आप वीडियो पॉज करके अपने आप सॉल्व करने की कोशिश करें पहले। तो इसमें क्या गड़बड़ है, देखो हमने बोला ना हाउ मच आर नहीं होगा, हाउ मैनी आर. ठीक है, तो हम यहाँ पे स्टार्स की बात कर रहे हैं, है ना, स्टार्स की बात कर रहे हैं। वैसे तो हम स्टार्स जो सिता-, स्टार्स जो होते हैं उनको काउंट नहीं कर सकते, पर हम इंग्लिश के उसमें हम उसको काउंटेबल नाउन ही मानते हैं स्टार्स को। ठीक है, तो काउंटेबल के लिए हम क्या यूज़ करते हैं, मैनी यूज़ करते हैं। ठीक है, ये याद रखना है, हाउ मैनी यूज़ करेंगे हम स्टार्स के लिए, क्योंकि वो काउंटेबल है। नेक्स्ट है, a few word of gratitude, uh, gratitude are enough to express your feeling secret, uh, sincerely. तो यहाँ पर क्या गड़बड़ लग रही है फोर्थ में आपको, देखो एक बार, देखो यहाँ पर आ फ्यू आ रहा है ना, तो फ्यू मतलब कुछ वर्ड, कुछ वर्ड्स की बात हुई है, एक वर्ड की बात नहीं हुई, कुछ वर्ड्स की बात हुई है, तो आ फ्यू वर्ड्स ऑफ हो जाएगा यहाँ पे। तो यहाँ पे वर्ड्स होगा, आ फ्यू वर्ड्स ऑफ। ए में गलती है आपकी फोर्थ में। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं। He feels his troubles as much और इवन मोर देन दे। ये क्या, ये तो मुझे सेंटेंस ऐसा लग रहा है कि थोड़ा उटपटांग सा है, ठीक है। तो इसमें कहाँ गड़बड़ है, आप समझ गए होंगे। यहाँ पे जब हम एज मच लगाते हैं तो एज लगाते हैं। He feels his troubles as much as even more than they, ठीक है। तो एज मच एज आता है और नहीं आता, ये तो बहुत सिंपल सा था। हालाँकि सेंटेंस ही मुझे थोड़ा टिगड़म लग रहा है, ठीक है, चलो कोई नहीं, हमें ध्यान देना है, अपने मेन फोकस करना है हमें गलती पे, और गलती हमें दिख चुकी है, बस बाकी चीज़ें छोड़ दो एग्जाम में। The the recently hike the recently hike in the price of petroleum products will hit household budgets severely. यहाँ पर क्या गड़बड़ लग रही है, आपने तुरंत पकड़ लिया होगा सिक्स में, ठीक है, तुरंत आपने देख लिया होगा यहाँ पे क्या गड़बड़ है, ठीक है। सिक्स में ए में ही गड़बड़ है, द रिसेंटली नहीं होगा, द रिसेंट हाइक होगा, क्योंकि रिसेंटली हमारा एडवर्ब बन जाएगा, लेकिन ये हमें नाउन से पहले हम क्या यूज़ करेंगे, हम एडवर्ब वो एडजेक्टिव यूज़ करेंगे, ठीक है। तो रिसेंट हाइक हो जाएगा। वैसे भी आपने समझ लिया, समझ गए होंगे आपकी रिसेंटली हाइक कुछ नहीं होता, एल वाई हम बेसिकली लास्ट में यूज़ करते हैं, है ना, मोस्टली। तो यहाँ पर आपका आएगा रिसेंट हाइक, ठीक है। नेक्स्ट है, नेक्स्ट है there is not many traffic along the street where I live. तो मैनी ट्रैफिक क्या गड़बड़ लग रही है आपको यहाँ पे? ट्रैफिक जो है ना अनकाउंटेबल नाइन नाउन है, तो यहाँ पे मैनी यूज़ करना ठीक नहीं रहेगा, है ना। तो हम यहाँ पे मच यूज़ करेंगे, अनकाउंटेबल के लिए हम मच यूज़ करते हैं, तो much traffic, there is not much traffic. Next है the police arrived and discovered a large number of hoarded sugar in his shop. तो यहाँ पर क्या गड़बड़ है, यहाँ पर देखो आप एट्थ में, इसमें भी ए में ही गड़बड़ है। अब शुगर क्या होता है आपका, सॉरी मैं क्या बोल रही हूँ, शुगर तो हमारा यहाँ पे बी में दिया हुआ है ना, ये मैं थोड़ा सा कभी कभी कंफ्यूज हो जाती हूँ, ठीक है। यहाँ पर बी पी पार्ट देखो आप, यहाँ पे a large number of hoarded sugar, तो यहाँ पर क्या गड़बड़ लग रही है, देखो हम शुगर की बात करते हैं ना तो नंबर नहीं क्वांटिटी यूज़ करते हैं। शुगर हम क्वांटिटी में लेते हैं, नंबर में नहीं लेते। एक, एक चीनी दो चीनी थोड़ी लेते हो आप, ठीक है। तो अ लार्ज नंबर ऑफ नहीं, a large quantity of hoarded sugar, ठीक है। ये छोटी छोटी चीज़ें ही होती है जो एग्जाम में ध्यान रखनी पड़ती है और लगता है कि हाँ सेंटेंस तो सही है, लेकिन हम जो है सिली मिस्टेक्स कर देते हैं एग्जाम में। नेक्स्ट है as a dramatist Shaw is superior than, as a dramatist Shaw is superior than any other twentieth century writer. तो यहाँ पर क्या गड़बड़ लग रही है आपको? तुरंत पकड़ लिया होगा आपने, अगर आपने देखा है सीनियर टू सुपीरियर टू, तो सीनियर सुपीरियर के साथ आपका टू लगता है, देन नहीं लगता। तो गड़बड़ यहाँ बी में ही है आपकी नाइन्थ के, ठीक है। अब मैं आपको बता देती हूँ कि जो इसका आंसर शीट होगी ना, जो मैंने आंसर दे रखा होगा यहाँ पे पीडीएफ में, उसमें जो है ना जो है नंबर गलत दे रखा है कि नाइन्थ के ए में गलती है, बी में गलती है, लेकिन हाँ उसमें एक्सप्लेनेशन बिल्कुल सही दी हुई है, तो आप थोड़ा देख लेना। हालांकि वीडियो देख के आप समझ जाओगे, क्योंकि मिस प्रिंटिंग हो जाती है कभी कभी बुक्स में। चलो नेक्स्ट है, ओके नाइन्थ का तो हमने देख लिया ना बी, ओके अब टेंथ का देख लेते हैं। Of the two great cities the former is biggest. यहाँ पर क्या गड़बड़ है टेंथ में? देखो आपने हमेशा देखा होगा कि जो द आर्टिकल होता है ना वो हम कहीं लगाएं ना लगाएं, लेकिन हाँ सुपरलेटिव डिग्री के साथ, चाहे हम किसी डिग्री के साथ लगाएं ना लगाएं, लेकिन सुपरलेटिव डिग्री के साथ हमारा द ज़रूर लगता है, है ना। तो ये बिगेस्ट क्या है आपकी सुपरलेटिव डिग्री है, तो यहाँ पर इसके पहले क्या आएगा, द बिगेस्ट। ओके नेक्स्ट है, छोटा मोटा थोड़ी बहुत एक्सप्लेनेशन मैं जितना हो सकती है मैं आपको दे रही हूँ कि हाँ, कि ऐसा भी ना लगे कि आपको बस फटाफट कर करा रही हूँ मैं, ठीक है। नेक्स्ट है, a non banking financial company is a financial institution similarly to a bank but it can not issue cheque books to customers. क्या बोला है इसमें? नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल कंपनी की बात हो रही है, is a financial institution similarly to, similarly to, यहाँ पर कुछ गड़बड़ हो सकती है। सिमिलरली क्या है, एक एडवर्ब है जो क्या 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 करता है, आप एडवर्ब क्या करता है, एक वर्ब की विशेषता बताता है, है ना। तो यहाँ पर हम क्या बोलेंगे, सिमिलर बोलेंगे। क्यों? क्योंकि हम किसके पहले यूज़ कर रहे हैं, देखो बैंक के लिए यूज़ कर रहे हैं, तो हम नाउन से पहले यूज़ कर रहे हैं तो हम सिमिलर टू हो जाएगा, सिमिलरली टू नहीं होगा, जैसे हमने अभी ऊपर देखा था रिसेंटली वाला। नेक्स्ट है, everyone agrees that the Ganga is the holiest of all other rivers of India. तो यहाँ पर क्या बात हो रही है ट्वेल्थ में, देखो हम जब बात करते हैं ना कि सब में, सब में से एक की बात करते हैं तो हम द जो है सुपरलेटिव डिग्री लगाते हैं, जो यहाँ पर लगाई है, ठीक है, बिल्कुल ठीक है। बट आगे देखो यहाँ पे ऑल अदर रिवर्स नहीं होगा, यहाँ पर जो है आपका ऑल अदर रिवर्स नहीं होगा, यहाँ पर होगा ऑल द रिवर्स, ठीक है, of all the rivers, of all other rivers नहीं होगा, ठीक है, क्योंकि हम इसमें गंगा को भी इंक्लूड करेंगे कि गंगा को मिलाकर जितनी भी नदियां हैं उनमें से सबसे ज़्यादा होलीएस्ट पवित्र कौन सी है, गंगा नदी है, ठीक है। नेक्स्ट है, Krishna ran to the nearing grocery store to buy biscuits as his parents were expecting guests. Guest. तो Krishna ran to the nearing, nearing क्या होता है? तो ये तो यहाँ पर ही आपने पकड़ लिया होगा, गलती बी में है थर्टींथ के, है ना, फटाफट टिक कर दो इसको। नियरिंग क्या होता है? ओके, तो हम नियर बाय बोलते हैं बेसिकली, ठीक है, नियर बाय स्टोर। चलो नेक्स्ट है, while giving a loan you must, ओके, थोड़ा आगे जाते हैं। Okay, you must check if the borrower has sufficiently collateral to repay it. हम Adjective पढ़ रहे हैं, यहाँ पर गड़बड़ आपको Adjective में ही मिलेगी। और ये देखो आप, सफिशिएंटली कोलेटरल, अ, क्या होता है, ये कोलेटरल हमारा क्या है, नाउन है, ठीक है। तो इससे पहले हम एडवर्ब नहीं लगाएंगे, यहाँ पर Adjective लगाएंगे हम। कोलेटरल सफिशिएंटली नहीं आएगा, सफिशिएंट आएगा यहाँ पे, sufficient collateral to pay repay it, ठीक है। तो थोड़ा एडवर्ब का आपको ध्यान रखना पड़ेगा कि कहाँ हम यूज़ कर सकते हैं, कहाँ पर नहीं कर सकते, कहाँ पर। ये ना रीडिंग से पता चलता है एक्चुअली, मैं आपको बता दूँ, क्योंकि ना अगर आप ग्रामर में घुसोगे ना एकदम डीप जाके तो आपको लगेगा अरे यार इसमें भी यहाँ पर भी लगा सकते थे, लग, है ना, ये भी लगा सकते हैं, वहाँ भी लगा सकते हैं। लेकिन जब आप रीडिंग करते हैं तो आपको समझ में आ जाएगा ये सूट ही नहीं कर रहा, अच्छा ही नहीं लग रहा, सफिशिएंटली कोलेटरल नहीं, अच्छा ही नहीं लग रहा ये, तो यहीं पर गड़बड़ है, ठीक है। तो फिफ्टींथ का आपका बी हो जाएगा, सॉरी फोर्टीन्थ का, ठीक है, सी, ये वाला पार्ट। नेक्स्ट देख लेते हैं आपका, नेक्स्ट देखते हैं fifteenth. Although his speech was not very clearly everyone, clearly everyone understood the underlying meaning. तो यहाँ पर आप समझ गए होंगे क्लियरली आ गया, क्लियरली नहीं आएगा, very clear, was not very clear, ठीक है। तो फिफ्टींथ में आपका जो है क्लियरली नहीं आएगा, क्लियरली क्या है आपका एडवर्ब है जो वर्ब की विशेषता बताता है। तो हम यहाँ पर बात कर रहे हैं नाउन से पहले हम क्लियर यूज़ करेंगे Adjective का, ठीक है। तो ठीक है, ये तो आप समझ ही गए होंगे, ईजी था ये तो। तो नेक्स्ट देख लेते हैं हम यहीं पे हाथ के हाथ। He is the most intelligent and also the very talented student of the college. तो यहाँ पर क्या है आपको गड़बड़ लग रही है जो, देखो यहाँ पे ना थोड़ा पैरेललिज्म भी देखना पड़ता है हमें। जैसे he is the most intelligent and also the very intelligent, sorry very talented. तो यहाँ पर क्या लग रहा है आपको गड़बड़ सिक्सटीन्थ में? तो हमने देखा ना यहाँ पे, हमने यहाँ पर मोस्ट यूज़ किया तो यहाँ पे मोस्ट यूज़ करेंगे। थोड़ा पैरेलल हमें इस सेंटेंस में ये भी, हमें किसी भी सेंटेंस में ये भी देखना पड़ेगा कि थोड़ा पैरेललिज्म भी होना चाहिए एंड के बाद, ठीक है। जैसे आपने पैरेललिज्म देखा होगा, हमने जो पैरेललिज्म वाले जो चैप्टर देखे हैं उसमें आप समझ गए होंगे, हमने जो है ये पढ़ा था हमने, ठीक है। He is the most intelligent and also the very नहीं आएगा, also most, also the most talented आएगा यहाँ पे, द मोस्ट टैलेंटेड। यहाँ पे मोस्ट है तो यहाँ पे मोस्ट ही लेंगे, वेरी टैलेंटेड नहीं लेंगे, क्योंकि हम सुपरलेटिव डिग्री ले रहे हैं तो सुपरलेटिव ही लेंगे। Next, having been found guilty of the theft, Sunny was sentenced to five years imprisonment. तो यहाँ पर क्या गड़बड़ लग रही है आपको सेवनटीन्थ में? यहाँ पर सी में गड़बड़ है, मैं आपको बता दूं, ठीक है। तो हम क्या बोलेंगे यहाँ पे, देखो यहाँ पर क्या है आपका, फाइव ईयर्स इम्प्रिजनमेंट नहीं होता, फाइव ईयर सिंपली हम हाइफनेटेड लगा के बोलेंगे फाइव ईयर इम्प्रिजनमेंट। ये जो एपोस्ट्रोफी है ना इसको हटा दो, ठीक है, फाइव ईयर इम्प्रिजनमेंट, इसके आगे हाइफन जो है लग जाएगा आपका।
नेक्स्ट है, the railways have made crossing the tracks a punished offence. तो यहाँ पर क्या गड़बड़ लग रहा है एटीन्थ में आपको, देख रहे हो? The railways have made the crossing the tracks, ये बिल्कुल ठीक है। द पनिशेबल ऑफेंस होता है, आपने हमेशा सुना होगा टीवी में भी, न्यूज़पेपर में भी, punishable, punishable offence, punishable offence, offence, ठीक है। तो आपने कई बार सुना होगा पनिशेबल, तो पनिश्ड ऑफेंस नहीं होता, पनिशेबल, ठीक है, क्योंकि Adjective हमारा, ये तो हमारा वर्ब का काम कर रहा है ना यहाँ पे, punishable. Next, alms are given to the poors. अब ये तो आप समझ ही गए होंगे, द पुअर्स, ये तो हमने पहले भी किया हुआ है। हम हमेशा गरीब लोगों के लिए यूज़ करते हैं, जब बहुत हम सभी गरीब लोगों की बात कर रहे हैं तो द पुअर लगाते हैं, एस नहीं लगाते हैं, एस हटा दो। नेक्स्ट देखो, हम्म, lasers are indispensable tools for the delicate eyes surgery. तो ये तो हमने, अ, लास्ट चैप्टर में भी किया था, कौन सा था, प्रोनाउन में भी किया था हमने, प्रोनाउन में किया था, उससे पहले वाले में किया था। देखो आईज सर्जरी नहीं होता है, आई सर्जरी होता है, ठीक है, आई सर्जरी। तो यहाँ पर क्या आ जाएगा आपका, आई सर्जरी। नेक्स्ट है, ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं। दो क्वेश्चन जो हमने देखे ना ऊपर, ये तो पहले लास्ट चैप्टर में भी आ चुके हैं हमारे, ठीक है, प्रोनाउन में भी, शायद प्रोनाउन में ही आए हैं, हाँ चलो देखते हैं। The number of applications has risen this year by as many as 50%। तो यहाँ पर क्या गड़बड़ लग रही है आपको 21 में? हम देखो किसकी बात कर रहे हैं, 50% की बात कर रहे हैं, तो ये कोई काउंटेबल नहीं है यहाँ पर, ठीक है। 50% परसेंटेज में बात कर रहे हैं तो एज मच एज 50%, तो हम परसेंटेज के साथ जो है आपका क्या लगाएँगे, हम हमेशा, अ, परसेंटेज के साथ हम लोग मच का यूज़ करते हैं, आपको याद रखना है, ठीक है। चलो तो यहाँ पर आप क्या लगा दोगे, मच लगा दोगे, एज मच एज 50%। रिवीजन का मतलब यही होता है कि सारी चीज़ रिकॉल हो जाती है फटाफट से कि हाँ हाँ यहाँ पे ये होगा ये होगा, छोटी छोटी चीज़ें जो हम भूल जाते हैं वो याद आ जाती हैं। 2 lakh of people attended the meeting held in parade ground. तो यहाँ पर क्या गड़बड़ है टू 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 में, ट्वेंटी टू में देखो इसमें जो गड़बड़ है ना वो आपकी ए में है, क्योंकि जो डेफिनेट न्यूमरल Adjective होता है ना उसके साथ हम ऑफ लगाते हैं, तो हम क्या लगाएँगे 2 लाख, अ, आप देख रहे हो 2 लाख पीपल बोल देंगे सिर्फ। क्यों 2 लाख ऑफ पीपल बोलने की ज़रूरत ही नहीं है कि 2 लाख लोगों ने अटेंड किया, 2 लाख ऑफ पीपल की यहाँ पे ज़रूरत नहीं है, है ना, क्योंकि ये तो आपने हमने चैप्टर में पढ़ा था ना कि जो डेफिनेट है हमारे, हमें तो पता है कि टोटल 2 लाख हैं, 2 लाख लोग हैं तो हम ऑफ नहीं लगाएँगे। जब डेफिनेट हमें पता है नाउन हमें, अ, जो है लोग कितने हैं, 2 लाख हैं, तो हम ऑफ नहीं लगाएँगे। लेकिन अगर हमें पता नहीं होता, जैसे कि लैक्स ऑफ पीपल, हमें पता नहीं है लाखों में लोग हैं पर कितने हैं पता नहीं है, तो हम लैक्स ऑफ लगा सकते थे। डेफिनेट है तो हम ऑफ नहीं लगाएँगे, तो यही गड़बड़ है यहाँ पे।
नेक्स्ट है, these sort of man attain success by hook or by crook, so they do not deserve any applause. Applause, तो यहाँ पर क्या लग रहा है आपको, क्या गड़बड़ है यहाँ पर 23 में, 23 में आपको क्या गड़बड़ लग रही है? आप एक बार देखो, पॉज करके इस वीडियो को देखो आप, इसमें ना ए में गड़बड़ है, एक हिंट दे देती हूँ मैं आपको। तो यहाँ पर क्या गड़बड़ है, दीज, हमने यहाँ पे दीज यूज़ किया ना, तो दीज सॉर्ट्स ऑफ मैन होगा, क्योंकि हम मैन की बात करते हैं, दीज सॉर्ट्स ऑफ मैन, ठीक है। यहाँ पर यही है, बस इतना सही था इसमें। नेक्स्ट है, can you tell me how many eggs and milk he has brought. तो यहाँ पर क्या गड़बड़ है, देखो हम एग के लिए तो लगा देंगे मैनी क्योंकि काउंटेबल है, लेकिन मिल्क क्या है हमारा, अनकाउंटेबल है, तो दोनों के लिए सूट नहीं कर रहा। तो यहाँ पर हम कैसे इसको बैलेंस कर सकते हैं, तो एग्स हमारा काउंटेबल है, ठीक है, मैनी लगा सकते हैं, लेकिन मिल्क के साथ हम क्या लगाएंगे यहाँ पे, तो मिल्क के साथ हम लोग हाउ मच लगाएंगे यहाँ पे, हाउ मच मिल्क ही है, मिल्क ही हैज़ ब्रॉट, ठीक है, अलग से, मतलब मैं आपको बोल के बता देती हूँ, जैसे can you tell me how many eggs and how much milk he has brought, ऐसे बनेगा ये, ठीक है। चलो नेक्स्ट देख लेते हैं, इतने तो आप समझदार हो, समझ ही जाओगे। Whole the chapter is full of printing errors which are the outcome of the proof readers carelessness. तो यहाँ पर क्या गड़बड़ है आपकी, यहाँ पर आप देख सकते हो, ए में ही आपकी गड़बड़ है। होल द लगाते हैं, होल द चैप्टर लगाते हैं, द होल लगाते हैं, ये आप अगर रीडिंग करते हो तो आप तुरंत समझ गए होंगे, वैसे इसको बताने की जरूरत नहीं है। होल द चैप्टर नहीं होता, द होल चैप्टर होगा यहाँ पे, ठीक है, द होल चैप्टर। यही गड़बड़ है बस इसमें, और कुछ नहीं है। थोड़ा ना सब रीडिंग से यही सब चीज़ें हमारे दिमाग में आती है कि अरे नहीं ये तो गड़बड़ लग रही है, तो अब आपको चाहे उसका एग्जैक्ट मीनिंग ना पता हो, लेकिन रीडिंग से क्या होता है ना, आपको इतना पता चलता था कि हाँ यहाँ पर गड़बड़ है, टिक कर दो आंसर, बस। नेक्स्ट है, her black long hair adds glamour to her looks. तो यहाँ पर क्या गड़बड़ है 26 में, तो यहाँ पर ब्लैक लॉन्ग, आपने सीक्वेंस देखा होगा ना कि हम पहले क्या यूज़ करते हैं, ब्लैक लॉन्ग बोलेंगे या लॉन्ग ब्लैक हेयर बोलेंगे। हम यहाँ पर ब्लैक लॉन्ग नहीं बोलेंगे, लॉन्ग बैक बैक सॉरी आप बोलोगे her black, her long black hair, ठीक है। तो पहले लॉन्ग आएगा फिर ब्लैक आएगा, ठीक है। तो ये, ये ना हमने उसमें जो है ना पढ़ा था ना कि सीक्वेंस किस तरीके से हम सीक्वेंस रखते हैं चीज़ों का जब हम Adjective लगाते हैं, तो वही है ये, ठीक है। तो आप बोलोगे हर लॉन्ग ब्लैक हेयर, ठीक है। थोड़ा सीक्वेंस होता है ये लगाने का, और कुछ नहीं है, यही हम सीखते हैं चैप्टर में पूरे में। देखो, I trembled when I saw a sharp long knife in his hand. तो इसमें क्या बोला है, अ शार्प लॉन्ग नाइफ, यहाँ पे क्या गड़बड़ है, ये वही हम सीक्वेंस की ही बात कर रहे हैं यहाँ पे, ठीक है। इसमें भी वही गड़बड़ है, बी में गड़बड़ है आपकी। अ शार्प लॉन्ग नाइफ नहीं होगा यहाँ पे, यहाँ पर क्या होगा, लॉन्ग शार्प नाइफ, ठीक है। साइज की बात हम पहले करते हैं, ठीक है, लॉन्ग शार्प नाइफ, यही है बस, सीक्वेंस की गड़बड़ है। एक बार सीक्वेंस आप जाके देख लेना, ट्रिक भी होती है उसकी, वो आप यूट्यूब पे सर्च कर सकते हो उसकी, ठीक है। नेक्स्ट है, I saw an anxious pale girl who was fidgeting fidgeting near the I C U. तो यहाँ पर क्या लग रहा है आपको गड़बड़ ट्वेंटी एट्थ में? यहाँ पर जो है एन एंग्जियस पेल गर्ल की जगह पे हम बोलेंगे अ पेल एंग्जियस गर्ल, ठीक है, ठीक है, आ पेल एंग्जियस गर्ल, ठीक है। तो ये सीक्वेंस वाले थे हमारे जितने भी हमने प्रैक्टिस अभी क्वेश्चंस देखे हैं हमने, आगे भी देख लेते हैं। ये देखो, Mumbai is further from, further from than, uh, Delhi than Patna, Delhi than Patna. ये क्या है, ये थोड़ा अटपटा सा नहीं लग रहा है ये आपको देख के कि हाँ क्या बोल क्या रहा है ये। तो यहाँ पर बेसिकली सेंटेंस में नहीं, एक शब्द में ही गलती है और कुछ नहीं है। Mumbai is farther from, farther, further नहीं होता, जब हम दूरी की बात करते हैं तो फार्दर बोलते हैं, farther, farther from Delhi than Patna, ठीक है। जो मुंबई है वो, अ, दिल्ली से ज़्यादा, इसमें क्या बोला है, मुंबई इज़ फार्दर फ्रॉम, ठीक है, इसमें बोला है कि जो मुंबई है वो, मतलब मैं कैसे बताऊँ, मैं कंफ्यूज हो रही हूँ, मुंबई जो है वो दिल्ली से ज़्यादा दूर है, कम अगर हम पटना से कंपेयर, मतलब पटना फिर भी पास है मुंबई से, लेकिन दिल्ली ज़्यादा दूर है, ऐसे बोला है इसमें, ठीक है, थोड़ा आप समझ जाना। नेक्स्ट देखते हैं, this book is undoubtedly preferable than that and its printing is also comparatively good. तो यहाँ पर क्या गड़बड़ लग रही है आपको पता लग गया होगा, हालांकि प्रेफर के साथ हम क्या यूज़ करते हैं, ठीक है, हम then का यूज़ नहीं करते, प्रेफरेबल टू होता है, प्रेफरेबल टू, प्रेफरेबल टू, ठीक है। नेक्स्ट है, you can trust this channel for the less, for the last news of this owner, so of this hour. You can trust this channel for the last news of this hour. तो यहाँ पर क्या गड़बड़ लग रही है थर्टी वन में, हम देखो फॉर द लास्ट न्यूज़ नहीं बोलते, लेटेस्ट न्यूज़ बोलते हैं हम, है ना, क्योंकि यहाँ पर किसकी बात कर रहे हैं, you can trust this channel for, for the latest news of this hour. जो इस घंटे की लेटेस्ट न्यूज़ है उसकी बात कर रहे हैं हम, लास्ट नहीं बोलते हैं। लास्ट तो बीती हुई चीज़ हो गई, लेटेस्ट जो अभी ट्रेंड में है, ठीक है। तो यहाँ पे लास्ट न्यूज़ नहीं होगा, लेटेस्ट न्यूज़ होगा। Everybody knows that Radha is the most unique singer of this college. तो यहाँ पर क्या गड़बड़ लग रही है थर्टी टू में आपको, थर्टी टू में देखो हम यूनिक का यूज़ करते हैं ना, यूनिक का यूज़ ही हम किस में करते हैं, कंपैरेटिव डिग्री में करते हैं, ठीक है, बेसिकली फर्स्ट फर्स्ट, ठीक है। हम जब यूनिक बोलते हैं ना, यूनिक में अपने आप ही कंपैरिजन छुपा होता है, तो हम मोस्ट या मोर नहीं लगाते हैं इसके साथ, है ना। हम बोले राधा, हम बोलते हैं Radha is a unique singer of this college, ठीक है, तो आ यूनिक बोल देंगे, तो बी में हमारी गड़बड़ है यहाँ पे, ठीक है, हमें मोस्ट या मोर लगाने की ज़रूरत नहीं है यूनिक के साथ। नेक्स्ट है the faster he completes the work given to him the largest will be his profit. तो क्या लग रहा है आपको? हालांकि आप समझ गए होंगे कि यहाँ पर जो है पैरेललिज्म का ही आया है यहाँ पे फिर से। देखो यहाँ पे फास्टर बोला है, कंपैरेटिव डिग्री है, ये यहाँ पे लार्जेस्ट है, ये सुपरलेटिव डिग्री है, इसको बैलेंस करना पड़ेगा। तो कैसे करेंगे इसमें, इसमें सी में गड़बड़ है आपकी। The faster he completes the work given to him the larger will be his profit. तो यहाँ पे लार्जेस्ट नहीं होगा, लार्जर हो जाएगा थर्टी थ्री में। एम आई राइट? हाँ, लार्जेस्ट की जगह पे लार्जर। देखो मैं जब, हालांकि देखो मैंने ये बुक कई बार पढ़ी हुई है, मुझे नॉलेज है, बट मैं हमेशा अपने सामने ना आंसर शीट लेके बैठती हूँ जब मैं वीडियो बनाती हूँ कि एक बार कंफर्म करने के लिए हाँ मैंने आंसर सही बताया या नहीं बताया, क्योंकि मैं नहीं चाहती कि मैं बच्चों को कोई भी गलत चीज़ें बताऊँ। गलती किसी भी इंसान से हो सकती है, बट फिर भी मैं अपने सामने जो है एश्योरेंस के लिए मैं एक जो है आंसर शीट लेके बैठती हूँ। तो आप बिल्कुल निश्चिंत रहना, कोई भी गड़बड़ नहीं मिलेगी आपको। चलो ये तो आप समझ गए होंगे, लार्जर आएगा। नेक्स्ट है he does not have some money to buy a new machine so he is anxious. तो यहाँ पर सम मनी क्या आएगा यहाँ पे थर्टी फोर में आपका, एनी मनी, क्योंकि यहाँ पे नेगेटिव बात हो रही है। नेगेटिव में हम कोई, उसके पास कोई पैसा नहीं है तो हम सम नहीं बोलते, नेगेटिव में हम सम का नहीं एनी का यूज़ करते हैं। He doesn't have any money. Next है this young lady is more beautiful but not so cultured as her sister. तो यहाँ पर क्या गड़बड़ लग रही है थर्टी फाइव में आपको? देखो जब हम मोर का यूज़ कर रहे हैं ना तो हम आगे then तो लगाएंगे लगाएंगे, कंपैरिजन हो रहा है। This young lady is more beautiful but not नहीं आएगा, ठीक है, यहाँ पर बट not नहीं आएगा, मोर ब्यूटीफुल, तो यहाँ पर आपका कैसे बन जाएगा, ठीक है, more beautiful than but not so cultured as her sister. बस सिंपली हमें मोर ब्यूटीफुल के साथ क्या, बात क्या लगाना है, then लगाना है। नेक्स्ट है आपका nowadays the weather is getting cold and colder. Cold and colder क्या होता है, हम ये दो दो डिग्री क्यों यूज़ कर रहे हैं, पॉजिटिव भी और कंपैरेटिव भी। तो यहाँ पर हम क्या यूज़ करेंगे, कोल्डर एंड कोल्डर, हम ये बोलेंगे कोल्डर एंड कोल्डर, ठीक है।
Colder and colder. Next है, this photograph was comparatively better than that which he had kept in his purse. तो यहाँ पे भी कंपैरिजन की बात हुई ऑफ कोर्स। तो यहाँ पर क्या गड़बड़ है आपके थर्टी सेवन्थ में? देखो, जब हम कंपैरेटिव कंपैरेटिवली के साथ हम कंपैरेटिव डिग्री का यूज़ नहीं करते हैं, हमने ऑलरेडी क्या बोल दिया, कंपैरेटिवली, तो कंपैरेटिवली बेटर, जब हमने ऑलरेडी कंपैरेटिवली बोल दिया तो हम किसका यूज़ नहीं करेंगे, कंपैरेटिव डिग्री का यूज़ नहीं करेंगे, ठीक है। तो बेटर के बदले हम गुड यूज़ करेंगे यहाँ पे, comparatively good than that which he had kept, ठीक है। तो याद रखना है कि कंपैरेटिवली के साथ आप जो है कंपैरेटिव डिग्री का यूज़ नहीं करेंगे। नेक्स्ट है, Ram is as good as आना चाहिए यहाँ पे, यहाँ तो आप समझ जाओगे गड़बड़ यहीं पर ही है, तुरंत पकड़ लोगे आप थर्टी एट में। एज गुड के बाद एज का ही प्रयोग होता है। चलो नेक्स्ट है, Gopal felt happily to learn that I had got a job in the bank. तो हैप्पीली क्या होता है, फेल्ट हैप्पी होगा ना यहाँ पे, ठीक है, थर्टी नाइन्थ का। हम्म, ये तो हमने ऊपर ऊपर देखा भी था, ठीक है। गोपाल फेल्ट हैप्पी, उसे अच्छा फील हुआ, खुशी, हैप्पी फील हुआ। ही नेक्स्ट है, ही इज़ कंपैरेटिवली वीकर, ऊपर वाला आ गया, आंसर हमारा बी है। क्यों? कंपैरेटिवली के साथ हम लोग कंपैरेटिव डिग्री यूज़ नहीं करते, कंपैरेटिवली वीक बोल देंगे हम यहाँ पे, वीकर नहीं बोलेंगे इन मैथ्स। नेक्स्ट है, many a boys are absent. देखो मैनी आ बॉयज़ हो रहा है ये, देखो बेशक यहाँ पे मैनी है लेकिन ये हम सिंगुलर ही यूज़ करते हैं यहाँ पे, नाउन वर्ब वगैरह इसके आगे। Many a boys is absent today, ठीक है। तो यहाँ पे क्या आ जाएगा आपका, हम्म ओके, तो यहाँ पर आ जाएगा आपका many a boy is absent, ठीक है। बेशक यहाँ पे आपको लग रहा होगा कि मैनी है तो बहुत सारे बॉयज़ की बात हो रही है, नहीं, मैनी अ बॉय, यहाँ पे जो है एस भी नहीं आएगा और यहाँ पे इज आएगा, many a boy is absent today, ठीक है, ये करेक्ट होगा आपका। नेक्स्ट है, honest are rewarded sooner or later. तो ऑनेस्ट आर रिवार्डेड क्या होता है, ये ऑनेस्ट इज होना चाहिए था क्योंकि हम यहाँ पे ऑनेस्ट बोल रहे हैं, अगर इसको हमने नाउन भी बना लिया चलो ठीक है, तो यहाँ पर क्या होगा, वैसे भी ऑनेस्ट क्या है, Adjective है पहली बात, इसको इसका प्रयोग नाउन की तरह तभी हम कर सकते हैं जब ये इसके साथ हम क्या लगा देंगे, द ऑनेस्ट, इसके साथ हम द लगा देते तो ये हमारा नाउन बन जाता, तो हम बोल सकते हैं द ऑनेस्ट, ठीक है, इज रिवार्ड, हाँ द ऑनेस्ट आर रिवार्डेड, क्योंकि द के साथ वो प्लूरल बन जाता है। लेकिन गड़बड़ तो ए में है, आप तुरंत पकड़ ली होगी आपने, ठीक है, पर गड़बड़ क्या है यहाँ पे, ठीक है, गड़बड़ इसी में ही है कि हम इसको Adjective आर्टिकल द लगा के ही इसको क्या बोल सकते हैं, the honest, the honest are rewarded, ठीक है। नाउन बनाने के लिए Adjective को जब हम नाउन बनाते हैं तो हम द लगा देते हैं आर्टिकल उसके आगे। नेक्स्ट है, my all friends welcome tomorrow to meet me. My all friend होगा या ऑल माय फ्रेंड्स होगा? ऑल माय फ्रेंड्स होगा यहाँ पे, ठीक है, ऑल पहले आता है आपका। फोर्टी थ्री में आंसर होगा ए, ठीक है, ऑल माय फ्रेंड्स। नेक्स्ट है, ऑल हमेशा पहले ही आएगा, आपको याद रखना है। He is wiser enough to understand your trick. तो यहाँ पर क्या गड़बड़ है फोर्टी फोर में, फोर्टी फोर में यहाँ पर ए में गड़बड़ है आपकी, ठीक है, आप समझ ही गए होंगे, यहाँ पे कंपैरेटिव डिग्री है तो यहीं पर ही गड़बड़ होगी कुछ ना कुछ, ठीक है। तो क्या गड़बड़ है यहाँ पे, वाइजर की जगह पे हम वाइज यूज़ करेंगे, wise enough, he is wise enough, ठीक है, तो आर हटा दो, he is wise enough to understand your trick. Last के हमारे क्वेश्चंस रह गए हैं तीन चार, ये कर लेते हैं फटाफट से। हम्म, देखो, Ramayana is more sacred than, sacred than all the mythologies of Hindus. तो यहाँ पर क्या गड़बड़ लग रहा है, तो हम देखो यहाँ पर हम क्या बात कर रहे हैं, मोर कंपैरेटिव डिग्री, डिग्री की बात कर रहे हैं हम अगर, तो हम जो है ऑल अदर माइथोलॉजी, अगर हम ये बोलते कि Ramayana is the most sacred, most sacred बोलते तो हम क्या लगाते हैं यहाँ पे ऑल, ऑल द माइथोलॉजीज लगाते। लेकिन अगर हम बोल रहे हैं कि रामायणा इज़ मोर, यानी कि कंपैरेटिव डिग्री की बात हो रही है, सुपरलेटिव नहीं हो रही है। जैसे हमने गंगा जी के, गंगा नदी के बारे में ऊपर देखा था, वो सुपरलेटिव था, लेकिन अगर हम कंपैरेटिव डिग्री की बात कर रहे हैं तो हम बोलते हैं ऑल, ऑल अदर माइथोलॉजी, माइथोलॉजीज, ठीक है। तो वहीं जैसे ऊपर गड़बड़ थी वहीं ये थोड़ा सा चेंज हो गया यहाँ पे, ऑल अदर माइथोलॉजीज हो जाएगा यहाँ पे। ये हम सुपरलेटिव डिग्री के साथ लगाते हैं, अदर हम किस में यूज़ करते हैं, कंपैरेटिव में, और अगर यहाँ पे मोस्ट होता तो हम यहाँ पे अदर यूज़ नहीं करते। चलो नेक्स्ट है, he offered me a steamed cup of tea. तो यहाँ पर क्या हो जाएगा फोर्टी सिक्स में, स्टीम्ड कप ऑफ टी जो है ना, स्टीम्ड कप ऑफ टी, तो हम यहाँ पर क्या बोलेंगे, मतलब कि अगर हम स्टीम्ड कप ऑफ टी की बात करते हैं ना, बेशक ये कप, कप मतलब टी हमारी जो होती है ना, चाय हम गर्म ही पीते हैं बेसिकली, तो उसके साथ हम स्टीम्ड नहीं लगाएंगे बेसिकली, ठीक है। He offered me a cup of tea, simply ये बोलेंगे, स्टीम्ड हम नहीं लगाते क्योंकि जब हम चाय की बात करते हैं तो हमें पता है कि हम वो गर्म ही पीते हैं, तो हम basically steamed cup of tea नहीं बोलते हैं, ठीक है, खाली कप ऑफ टी बोलेंगे। स्टीम्ड का मतलब हो जाएगा भाप वाली चाय है ना, भाप वाली, स्टीम नहीं लगाएंगे। I will buy the book when the revise edition comes. तो यहाँ पर क्या गड़बड़ लग रही है आपको फोर्टी सेवन में, रिवाइज्ड एडिशन, यहाँ पर जो है आपकी वर्ब में गड़बड़ है यहाँ पे, रिवाइज्ड एडिशन, क्योंकि देखो एडिशन क्या है हमारा नाउन है और ये हमारा Adjective है, लेकिन रिवाइज्ड एडिशन होगा यहाँ पे, ठीक है। ये भी हमें रीडिंग हैबिट से ही पता लगती हैं चीज़ें। He ran so fastly that he reached the destination in just two minutes. तो फास्टली नहीं होगा, फास्ट होगा, आप समझ गए होंगे, ऊपर से अब तक हम करते आ रहे हैं। ही रैन सो फास्ट, ठीक है, फोर्टी एट का, so fast that he reached the station destination in two minutes, ठीक है, ओके। नेक्स्ट देख लेते हैं हाथ के हाथ। I am sure that all my monthly expenses would exceed the income if I do not economise. तो यहाँ पर क्या गड़बड़ लग रही है आपको फोर्टी नाइन्थ में, देखो, I am sure that my monthly expenses, हम ऑल का यहाँ पे यूज़ नहीं करेंगे, क्यों? ठीक है, हम ऑल का यूज़ नहीं करते हैं कभी भी। आपका आ जाए ना मंथली, क्योंकि मंथली इनकम जो मंथली एक्सपेंसेस जो होते हैं वो बहुत, उसमें बहुत सारे खर्चे होते हैं, ठीक है, तो आप यहाँ पे ऑल यूज़ नहीं करेंगे, ठीक है। I am sure that my monthly expenses would exceed the income if I do not economise, ठीक है, तो आप मंथली के साथ, माई मंथली इनकम के साथ ऑल नहीं लगाएंगे। नेक्स्ट है, I am more lonelier here than I was in the USA. तो यहाँ पर क्या गड़बड़ लग रही है फिफ्टियथ में? फिफ्टियथ में जो है मोर नहीं लगाएंगे, क्यों? ये तो आप समझ ही गए होंगे, क्योंकि हम यहाँ पे ऑलरेडी कंपैरेटिव डिग्री यूज़ कर रहे हैं, तो या तो मोर हटा दो या तो ये ई आर हटा दो, कुछ तो हटाना पड़ेगा। ओके, ठीक है। नेक्स्ट है, to me it appears that anthropology is the more interesting of all the subject. देखो फिर से यहाँ पे कंपैरेटिव डिग्री आ गया, कंपैरेटिव डिग्री आया तो ऑफ ऑल अदर सब्जेक्ट आएगा। जब भी कंपैरेटिव डिग्री आ जाए तो अदर लगेगा ऑल के बाद, ठीक है, और अगर सुपरलेटिव होगी तो नहीं लगेगा अदर। नेक्स्ट है, the circulation of the Statesman is greater than that of any newspaper. तो यहाँ पर क्या लग रहा है आपको गड़बड़? Circulation of the Statesman is greater than that of any other newspaper. तो यहाँ पर स्टेट्समैन की बात हो रही है, न्यूज़पेपर के साथ उसको कंपेयर कंपेयर कर रहे हैं, तो ये सही लग रहा है आपको? एनी न्यूज़पेपर की जगह पर हम यूज़ करेंगे एनी अदर न्यूज़पेपर। क्यों? देखो अभी हमने ऊपर देखा है ना, ऊपर ही देखा ना हमने, the circulation of the Statesman is greater than that of any other newspaper. जब भी हम कंपैरेटिव डिग्री यूज़ कर रहे होते हैं, यहाँ भी ग्रेटर क्या है कंपैरेटिव डिग्री, तो हम अदर यूज़ करते हैं, याद रखना पड़ेगा आपको, एनी अदर न्यूज़पेपर। नेक्स्ट है, in the garden were the more beautiful flowers and silver bells. ये क्या है, यहाँ पर क्या गड़बड़ लग रही है? पढ़ के लगता तो है कुछ तो गड़बड़ है। In the garden were the most beautiful flowers, तो हम मोर ब्यूटीफुल, क्योंकि हम एंड सिल्वर बेल्स, तो मोस्ट ब्यूटीफुल फ्लावर्स और सिल्वर बेल्स की बात करें, मतलब बहुत सबसे सुंदर ब्यूटीफुल आपकी फ्लावर्स और सिल्वर बेल्स दिखती है वहाँ पे, तो हम कंपेयर थोड़ी कर रहे हैं, हम तो उसी को बता दें कि ये बेस्ट है, बहुत ही बेस्ट क्वालिटी के फ्लावर्स मिलते हैं और सिल्वर बेल्स मिलती है, तो हम किसी से कंपेयर नहीं कर रहे हैं, यहाँ पर हम बोलेंगे were the best beautiful flowers, तो गड़बड़ बी में है। नेक्स्ट है, in his old age a person is likely to get more weak day by day. तो यहाँ पर क्या गड़बड़ है फोर्टी फोर, फिफ्टी फोर में, मोर वीक की जगह पर हम क्या लगाएंगे, वीकर। क्यों? क्यों? क्योंकि हम वीक को हम कंपैरेटिव डिग्री बना सकते हैं, तो इसके साथ हमें मोर लगाने की जरूरत नहीं है, to get weaker day by day, ठीक है।
तो जिसकी हम कंपैरेटिव कंपैरेटिव डिग्री बना सकते हैं तो उसको हम कंपैरेटिव डिग्री में यूज़ करेंगे। उसके आगे ये नहीं कि मोर लगा देंगे फालतू में और उसका हम पॉजिटिव डिग्री लगा देंगे, तो वो कहीं ना कहीं आपका ग्रामेटिकली इनकरेक्ट होगा। तो बेसिकली ये थे आपके 54 क्वेश्चंस, ठीक है, और इसके आंसर्स भी मैंने यहाँ पर अपलोड करा दिए हैं, आप जाके ग्रुप में देख सकते हैं, टेलीग्राम ग्रुप में आपको पूरी पीडीएफ मिल जाएगी, आप खुद भी जाके इसकी प्रैक्टिस कर सकते हैं, ऐसा नहीं है कि आप वीडियो ही देखें तभी होगा, ठीक है। सो आई होप ये वीडियो आप लोगों के लिए यूजफुल रही होगी। Thank you so much everyone for watching my video.